अज़े नमस्कार रादर रादर अर्मादेयो मैं आपका आचार देव आज बात करेंगे ब्रिश्चिक रासीवालों के लिए जो जो बुध महराज की गोचरी स्थित है बुध महराज हो चुके हैं मारगी बुध का मतलब बुध्धी बुध का मतलब दिमाग से काम करने वाल बुद्ध माराज आपके खष्टम भव में वक्री हुए है तो आप जो समस्चाओं को सुल्जाने का जो तरीका था। वो थोड़ा सलो हो गया है, सही तरीके से नहीं सुल्जा रहे थे जैसे बुद्ध महाराज मारगी होंगे समस्चाओं को सुल्धाने के ओर आगे बढ़ जाएंगे बुद्ध महाराज मेसरासी में वक्री हैं और मेसरासी में ही मारगी हो रहे हैं 15 मुए को प्राता काल 8 बजे के आस-पास तो यहां से परिस्तियों पर आप आधिपत्य बनाना शुरू करेंगे, परिसानियों से दूर करना शुरू करेंगे, तो परिसानियों से आप धीरे धीरे आगे दूर भूंगे, इसके पहले बिनम अन्रोदेगे आप पमारे चैनल पर पहली बार आएं, तो फिर पर चैनल को करें बीड़ों आप देखेंगे डेफिनेटली पसंद आएगा तो मित्रों को जानकारी के लिए सेर करिएगा बुद्ध बुद्धी का स्वामी है बुद्ध अच्छा आप बुद्धिमान बुद्ध खराब आप बुद्धो और जीवन में हम सब बुद्धिमान होना चाहते हैं कोई भी एक सिंगल विक्ति अपने आपको बुद्धो या पप्पो नहीं कहलाना चाहता देखिए जिनका बुद्ध खराब होता है पप्पो बन जाते हैं आलो डालेंगे सोना निकालेंगे ठीक वो बोलते हैं तो क्या बोल जाते हैं बुद्ध वाणी का कारक है अब बोलते हैं कि यूपी की महिलाएं एक साल में बावन बच्चे दे सकती हैं मतलब एकदम मूर्खता पूर्ण वाला फासन मूर्खता पूर्ण ठीक है ना अब आप किसी भी पार्टी से हो लेकिन इस तरह को डालाग है वो आपको अच्छे नहीं लगेंगे तो जब भी जिस तरह की चीज़ें बोल जाएगा तो अभी बुद्ध आपके वक्री थे अब हो रहे हैं मारगी कांपे मारगी हो रहे हैं तो मारगी में सरासी में हो रहे हैं कहां पर भरनी नच्छत्र में और भरणी से कृतिका की और प्रवेश करेंगे तो पंद्रह मैस से ले के 31 मार्ज तक बुद्ध महाराज में सरासी में रहेंगे क्या करेंगे बुद्ध लाव के स्वामी है और लाव से आठ में बैठे है तो अभी तक आपके जो लाव की मृत्ति हो रहे थी ना लाव में संजीव नहीं आ जाएगी लाव थोड़ा जिंदा होने की कोशिस करेगा लाव मिलने की कोशिस करेगा बुद्ध वक्री हो गए ते बुद्ध के पास छमता थी सत्रूं को मार देने की सत्रूं को मृत तुल कस्ट देने की वैसे बुद्ध देखिए मारता है जो ना किसे ठीक करेंगे बुद्धी बल से ठीक करेंगे बुद्ध का मतलब होता है बिवेक की द्वारा काम करना और यहां पे आप बिवेक की द्वारा काम करेंगे तो जैसे जैसे बुद्ध मार्गी हो कि आगे बढ़ रहे हैं आपका रास्ता धीरे धीरे प्रसस्त होगा अश्टम भाव का स्वामी खश्टम भाव में बैठा है तो ये बोल लाए कि देखो अगर बुद्धी का उपयोग किये सारी रिगबल का नहीं बुद्धी का उपयोग किये तो मैं आप भरने से कृतिका में जा रहा हूँ सूर नारान का तेज लूँगा मतलब बड़े अधिकारियों से संबंद बनाऊँगा राजनैतिक लोगों से संबंद बनाऊँगा जो बड़े हैं समाद में उनसे संबंद बनाऊँगा और अपनी प्रावलम को इसे चुटकियों में निप्टा दूँगा ग्रॉओं के भासा को समझे जोतिस बहुत आसान है आप सीखना चाहते हैं तो हमारे देव उलाजी पे पधारिए ठीक है न, वहाँ पे कारे धीरे से आरम हो चुका है और जुलाई में स्पीड पकड़ लेगा तो वहाँ पे आप आईए जोतिस को एसे लेके जट तक बहुत सरलतम तरीके से आप सिखिए खुद का भला करिए लोगों का भला करिए क्योंकि जोतिस इस्वर के द्वारा दी हुई अनमोल उपहार है हमारे आपके लिए तो बुद महाराज की बुद महाराज का मारगी होना आपके जीवन में परिसानियों सिन्जात पाने जैसा है आपको मारग पे ला देगा सत्त्रों को मारग पे लगा देगा आपको मारग पे लाएगा और बुद्धी तभी आपकी जागरित होगी जब बगवान गणपत की आराधना करें तो अम गम गणपत है नमा बगवान गणेश की आराधना उपासना करना स्रेश पर नाम देगा पंच्यों को चारा डालते रहे बुद्ध अगर आपका खराब हो रहा है कि स्किन रेल्टे ये मुस्क्राटे रहे रादे रादे करते रहे